नमस्कार दोस्तों वेलकम टो माई चैनल क्रेटिफ हर्वार और आप देख सकते यह एक लैप्टॉफ है डेल का और मैं इसका एक ट्रीक बताने जा रहा हूं आपको तो यह देखिए डेल का लैप्टॉफ है बरबर दिखाई दे रहा है तो यह जो लैप्टॉफ है इसमें द यह प्रॉब्लम आपका आ सकता है ठीक है तो यह प्रॉब्लम आपका अगर आ गए तो यह बहुत ही मतलब आपके लिए आपका नसीब बहुत खराब है कि उसका मातरबर खराब हो चुका है और यह जो अभी-भी नया जो लैप्टॉफ हार रहा है ना तो उसमें वो पॉसर प्रॉब्लम अच्छे से समझ लीजिए कि यह चालू करते वक्त टॉं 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 करके से आवाज निकालता है और डिस्प्ले में कुछ नहीं आता है तो ऐसे मैं आपको क्या करना होगा मैं आपको दिखाता हूं ठीक है तो इसे आप ठीक कर सकते पर वो पार्मान स्लूशन नहीं है तो यह पार रटन है और आपको क्या क्या दबाना होगा मैं आपको दिखाता हूं यह देखें डाउन एरो इसे हटा देता हूं ताकि अब लोग को दिखाईए यह है डाउन एरो और यह है डी यह है डव ठीक है यह down arrow DW और देखे यह ऐसे डबाया और DW F2 देखे DW F2 एक साथ दबाना होगा और power button को दबाना होगा ठीक है और दबा के छोड़ देने के बाद आपको डिस्प्ले में कुछ चेंजे Sorry ठीक है दिखाई दे रहा है कि ऐसे चेंजे सोगा वबर वर तक भाईत्थ्यान से देखिए ऐसे कालरे से सऊगा और वह जो आवा जा रहा वह अगर दोबारा आए तो ऐसा तरीका दोबारा ड्राइ कीजिए तो यह हो सकता है आपका लैपटप चालू हो जाएगा यह देखिए अभी बंद हुआ है और आप इसे प्रेस करके फिर से चालू करूंगा तो यह देखिए पावर बटन फिर से प्रेस किया और आपको इस वीडियो को देखने के लिए और और कुछ भी नहीं बताऊंगा क्योंकि यह चोटा मोटा ट्रीक है यह जुगार है तो गाई थैंक यू फेरी माच और कॉमेंट्स जरूर कीजिए और सेयार कर सकते अगर नहीं करें तो मैंना कोई दिक्कत नहीं पर कॉमेंट्स और ला